आज की पहल टीवी से डॉन्डी लोहारा विलोग से टीडी मानिक पुरी की रिपोर्ट खाम भाट में बिजली विवाग सब इस्टेशन का लोकापन किया गया जिस महसान सदिय सचेव विदायक कुमर चिंग निसाद ने पहुँच कर पूजान अर्चन करके संबोधित किया गया बार बार बॉल्टेज से आम जंता परिसान होती थी जिससे मुख मंतरी भूपेस ब कर से समस्चा नहीं होगी खाम भाट सब इस्टेशन ने समस्च छेत्र में लो बॉल्टेज की समस्चा नहीं होगी मुख अतिती सान सदिय सचेव विदायक कुमर चिंग निसाद कोटू दिल्ली वार जागर स्वान कर मरकाम सायक कनिष्ट अभियंता धुर्व अंजली ठाक कुर्व मुख पालन कनिष्ट अभियंता सर पंच गण पंच अभी यहां गोगारपण कारेकम में हो खांथ अध्यव इड्रत के बार में जो जानता रिया है उसके बारे इड्रत के बार में आज ग्राम खांभाट में सबिस्टेशन के लोगारपन हो इस बहुत प्रकिक्षित मांग जनता के चलते हैं आज लगभक 12 गाना तो इसे सीधा रुख से प्रभाईत हो जेन गाउं में यहां से सप्लाई होती है तो 26 गाउं लाग टीकर से टेहे जाए डारेक सीधा सुईधा मिली और यह माननी मुक्ति मंते जी कि बहुत बहुत आभारू धन्यवाद की बेट मुलाकात के समय मांग करे और आज बहुत जल्दी कार्रूप में पढ़नित होके आज एकर प्रकार्पन करें पूरा ग्राम बास एकर साक्षी हो इसमें बहुत बहुत आभारू धन्यवाद करता हूं कि आसपास के जनता भी जिन सजग होया और हमार इस्थानी जनत दीमन जेकर माजन से यह काम आज क पर्चे बताते हुए आज जो खाम तरह में जो सब इस्टेशन पुरे हो किसान की हित के बारे में उसके बारे में जान करें जी मैं मधुकर जामुलकर चीफ इंजिरियर दुर्ग्षेट था खामभाट जो है माननी मुक्त मंत्री जी जब भेट मुलातात करने खामभाट आ यहां की वाजिब समस्या थी उसका सरवे करवा के बहुत ही कम समय में 33 अपॉन 11 के भी सब्स्टेशन का हमने आज लोकारपन किया है जो हमारी प्रोजेक्ट टिंग और इंडम टिंग जो मिलकर यहां के जो लोटेज का प्राब्लम है उसको निजात दिलाया 5 MP3 करोड से अनवरत निर्बाद सप्लाई यहां पर प्रवाहित होगी और यहां की किसान भाईयों को लोटेज से आगे आने वाले समस्या से नहीं जुझना पनेगा और इनको हम यह शुरीदा प्रदान कर रहे हैं